दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अपने चैनल HR4U में। आज फिर आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर होगा। जी हाँ, पूरा चैप्टर में ऑब्जेक्टिव आपका क्लियर कर दूंगा। बिहार बोर्ड में यहीं से पूछा जाएगा। यदि आपको पढ़ने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, <clears throat> पढ़ने में किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं, कुछ लफ्ज़ नहीं समझ में आ रहा है, इसलिए मैं आपका पूरा चैप्टर चैप्टर क्लियर करते जा रहा हूँ। तो आज आपका चैप्टर नंबर पाँच होने वाला है आशियाना, जिसके मुसन्निफ़ कौन है? निगार अजीम, डॉक्टर निगार अजीम है। तो चलिए हम एक सवाल से शुरू करते हैं और आप एक एक गेस लेकर के बैठ जाइए और मिलाते रहिए, पढ़ते रहिए, सुन के याद कीजिए। पहला सवाल है आपका, अफसाना आशियाना में सिराज बरकत अली सिद्दीकी का रिश्ते में कौन था? है ना, सिराज बरकत अली रिश्ते में कौन था? तो आप देखो अफसाना आशियाना मैंने पढ़ाया, आप पढ़े होंगे अगर तो आपको पता होगा कि वो बेटा होता है। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा आपका। कौन होता है? बेटा होता है। तो पहला का ए ऑप्शन हो जाएगा। दूसरा है अफसाना आशियाना में मरकज़ी किरदार, मरकज़ी किरदार कौन है? तो मरकज़ी किरदार जो है वो ख़ास किरदार को कहते हैं जिस पे फिल्म बनी होती है, जिस पे कहानी होती है। तो मरकज़ी किरदार जो है इसमें आपका हो जाता है ए बरकत अली जो होता है सिराज का, <clears throat> सिराज के वालिद होते हैं। तीसरा सवाल है निगार अजीम के पहले अफसानवी मजमूए का नाम क्या है? तो निगार अजीम के पहले अफसानवी मजमूए का नाम है आपका अक्स है। तो तीन का सी हो जाएगा आपका ऑप्शन। अगला सवाल है आपका चार नंबर सवाल, यहाँ देख सकते हैं अफसाना आशियाना में सिराज की बीवी का नाम क्या होता है? तो अफसाना आशियाना में सिराज की बीवी का नाम होता है इरफाना होता है। क्या नाम होता है? इरफाना। तो चार का आपका क्या हो गया? बी हो गया, चार का इरफाना हो गया। अगला सवाल है आपका सवाल नंबर पाँच, बरकत अली सिद्दीकी किस अफसाने का किरदार है? कौन से अफसाने से है? तो पाँच का आपका हो जाएगा बी आशियाना। छः पढ़ते हैं हम किताब हरिचरण सिंह चावला की शख्सियत और फ़न के मुसन्निफ़ कौन है? तो आपका छः का हो जाएगा ए निगार अजीम नहीं उनकी शख्सियत पे लिखा है। सात नंबर सवाल, निगार अजीम की तसनीफ़ गिर्द आवारगी का ताल्लुक किस सिनफ़ी नसर से रहा है? तो सात का आपका सी हो जाएगा, ये सफ़रनामा लिखा है उन्होंने। अगला सवाल है आपका ड्राइंग ड्राइंग एंड पेंटिंग के अलावा निगार अजीम ने किस मजमून में मजमून में तो अगला सवाल आपका है कि ड्राइंग और पेंटिंग के अलावा निगार अजीम ने किस मजमून में एमए किया था? तो उन्होंने जो किया था मजमून वो उर्दू में किया था। ड्राइंग, पेंटिंग और उर्दू अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको याद होगा उर्दू में किया था। अगला सवाल है निगार अजीम की पैदाइश कब हुई? तो निगार अजीम की पैदाइश जो इनमें कोई नहीं होगा क्योंकि उनकी पैदाइश उन्नीस सौ इक्यावन बावन हुई तो यहाँ इनमें कोई नहीं होगा। सवाल नंबर दस है निगार अजीम का असल नाम क्या था? तो दस का हो जाएगा निगार अजीम का असल नाम मलका मेहर निगार, इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। सवाल नंबर ग्यारह है निगार अजीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो आपने पढ़ा होगा निसाब का मतलब किताब होता है, आप में क्या है? तो आपको आशियाना है निगार अजीम का, कौन सा आशियाना है आपके चैप्टर सी हो जाएगा ऑप्शन आपका। अगला सवाल है आपका निगार अजीम, सवाल नंबर बारह, निगार अजीम ने किस मजमून में एम ए किया? तो निगार अजीम ने उर्दू ड्राइंग और पेंटिंग में किया। बारह का बी हो जाएगा। तेरह, निगार अजीम के सफ़रनामे का नाम क्या है?
तो तेरह का हो जाएगा बी, निगार अजीम के सफ़रनामे का नाम गिरदो आवारगी है। चौदह का निगार अजीम का मजमुआ गहन कब से आया हुआ? तो चौदह का हो जाएगा मजमुआ गहन जो हुआ अठारह सौ उन्नीस सौ निन्यानवे में शाया हो गया, तो चौदह का डी हो गया। पंद्रह निगार अजीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है, यानी पंद्रह जो निगार अजीम का आशियाना अफसाना है वो किस तरीके का अफसाना है, तो वो आपका ये हो जाएगा नफ्सियाती ज़वाए का। तो पंद्रह का आपका क्या हो जाएगा, पंद्रह का ए हो जाएगा। अगला सवाल सोलह है, निगार अजीम ने पीएचडी किस यूनिवर्सिटी से किया था? तो निगार अजीम ने पीएचडी जो होता है वो जामिया मिल्लिया इस्लामी किया था, बी हो गया। निगार अजीम ने पीएचडी किस मौजू में किया था? पीएचडी का उनका मौजू क्या था, मुद्दा क्या था? तो इनका मुद्दा था कि मिंटू की अफसाना निगारी और तनकीदी पे किया था, तो सत्रह का आपका डी हो जाएगा। मजमुआ अक्स की असात कब हुई, अठारह नंबर सवाल, तो इसका बी हो जाएगा, अठारह सौ उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था मजमुआ अक्स की असात। उसके बाद उन्नीस नंबर, उन्नीस नंबर में कह रहा है कि निगार अजीम के दूसरे अफसानवी मजमुए का नाम क्या है? दूसरे अफसानवी मजमुए का नाम तो इनका हो जाएगा गहन था, इनका दूसरा अफसानवी मजमुआ गहन नाम से था। तो ये सवाल आपका क्लियर होता जा रहा है, अठारह उन्नीस क्लियर हो गया, आप ध्यान से मिलाते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे। अगला सवाल है सवाल नंबर बीस आपका। सवाल नंबर बीस कह रहा है कि निगार अजीम ने किस बादशाह पर तनकीदी शायरी लिखा? निगार अजीम ने किस बादशाह पर तनकीदी शायरी लिखा? तो इसका आपको हो जाएगा <coughs> बीस का हो जाएगा आपका ए, बहादुर शाह ज़फ़र पे लिखा था। निगार अजीम ने किस बादशाह की तनकीदी, तो बहादुर शाह ज़फ़र पे लिखा। अगला सवाल नंबर इक्कीस, अफसाना निगारी और तनकीदी के अलावा निगार अजीम ने अदब के किस मैदान में काम किया? तो आपका इक्कीस का हो जाएगा सी, सफ़रनामा पे काम किया उन्होंने। बाईस का आशियाना किसकी तख्लीक है, यानी उसके मुसन्निफ़ कौन है, किसने लिखा है? तो आपको पता है कि आशियाना डॉक्टर कमर जहाँ ने लिखा है। किसने लिखा है आशियाना जो लिखा है वो आपका सॉरी निगार अजीम ने लिखा। आशियाना की तख्लीक किसने किया? डॉक्टर निगार अजीम ने किया। अगला सवाल है तेईस, सिराज और इरफाना किस अफसाने के किरदार है? तो सिराज और इरफान इरफाना जो दोनों आशियाना का किरदार है, जो कि मैं आपको पढ़ा चुका हूँ आशियाना, इसलिए आप चैप्टर को पढ़ते रहे हमेशा और मैं यहाँ आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर करता जाऊँगा। अगला आपका है चैप्टर नंबर छः। चैप्टर क्या आलम हिद्दत माखूज़। माखूज़ का मतलब इसका कोई मुसन्निफ़ नहीं है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको आप ध्यानपूर्वक देखोगे, ध्यान से देखोगे। चलिए पहला सवाल हम पढ़ते हैं, क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुआ था? तो आपको सवाल याद रखना, क्योटो में 2007 में हुआ था। एक क्लियर आपका। दूसरा कह रहा है ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले 100 वर्षों में कितना बढ़ गया है? तो ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले 100 वर्षों में 0.75 डिग्री बढ़ गया, तो इसका डी हो जाएगा दो का। तीन का है ज़मीन का दर्जा हरारत जानदारों के लिए कैसा है? तो ज़मीन का दर्जा हरारत जो जानदारों के लिए मुअत्तदल है, सी हो जाएगा। तीन का आपका सी हो जाएगा। अगला सवाल आपका है चार नंबर, तमाज़त अर्जी के मसला पर इनमें से किस साइंसदानों ने के दरमियान तबादला ख़याल होते हैं? तमाज़त अर्जी गर्मी के कारण में, तो आपको याद होगा चैप्टर में पढ़ा होगा आपने, तबादला ख़यालात को अमेरिका को हिंदुस्तान से हुआ था, किससे? अमेरिका से। पाँच नंबर कह रहा है धान के खेतों और भैंस के गोबर से कौन सी गैस बनती है? तो वहाँ से मैथन गैस, पाँच का ए हो जाएगा।
छः नंबर सवाल कह रहा है, अमेरिका के किस हुक्मरान ने ग्लोबल वार्मिंग पर किताब लिखी थी? तो अमेरिका के हुक्मरान जो थे अलगोड़े नाम था उनका उनका अलगोड़े नाम था जो कि अमेरिका के साइंसदां थे। अगला सवाल है आपका सात नंबर, नागालैंड में बालो ज्ञान कांग्रेस कितने दिनों तक चला था? तो डी हो जाएगा, पाँच दिनों तक चला था। ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए ग्रीन हाउस गैसों को क्या करना होगा? तो अब जरूरी बात है कि कम करना होगा, तो आठ का ए हो जाएगा। नौ का है कि मजमून आलम हिद्दत के मजमून निगार कौन है? तो आलम हिद्दत के मजमून निगार इनमें से कोई नहीं है, इनमें कोई नहीं, डी हो जाएगा इसका ऑप्शन। अगला सवाल नंबर दस है, ज़मीन के दर्जा हरारत में जो औसत इजाफा हो रहा है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसको हम ज़मीन के दर्जा हरारत में इजाफा हो रहा है उसको हम क्या बोलते हैं? ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। ग्यारह का निज़ाम शमसी में ज़मीन की हैसियत क्या है? तो ज़मीन की हैसियत जब वो एक सैयारा है, सैयारा यानी सैर करने वाला। अगला है बारह, बालो ज्ञान कॉन्फ्रेंस कब मुनक्किद हुआ था? बालो ज्ञान कॉन्फ्रेंस कब किया गया था? तो आपको बता दें कि हम 2008 में हुआ था। कब हुआ था? 2008 में। अगला सवाल नंबर तेरह, बालो ज्ञान कांग्रेस हिंदुस्तान के किस शहर में हुआ था? किस शहर में हुआ था? तो आपको बता दें कि सी दीमापुर में हुआ था। ग्लोबल वार्मिंग का कौन, global warming conference, global warming का कॉन्फ्रेंस में कौन मशहूर साइंसदां शरीक हुए? ग्लोबल वार्मिंग में कौन मशहूर साइंसदां शामिल हुए थे? तो हमारे ए पी जे अब्दुल कलाम शामिल हुए थे, सी हो जाएगा। उसके बाद कह रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? तो लोग ग्लोबल वार्मिंग एक संगीन मसला है, इसका ऑप्शन सी हो जाएगा आपका। उसके बाद कह रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कितना इजाफा हुआ है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस में आपका इजाफा हो जाए वो थर्टी टू परसेंट हो, थर्टी वन परसेंट, इकतीस परसेंट हो जाए तो सोलह का बी हो जाएगा आपका। अगला चैप्टर आपका शुरू हुआ रिया सर सैयद अहमद खां, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको भी आप पूरा पढ़ें, पूरा ऑब्जेक्टिव याद करें। पहला सवाल आपका है सर सैयद ने कौन सा रिसाला जारी किया? तो सर सैयद ने निकाला था तहज़ीबुल अखलाक नाम से। क्या था? तहज़ीबुल अखलाक से। एक एक को मिलाते जाओ और आप ठीक करते जाओ। अगला अगला दो नंबर सवाल है, इन किताबों में सर सैयद की तख्लीक कौन सी है? तो इनमें सर सैयद ने जो लिखा है वो आसार सनादीद लिखा। तीन नंबर सवाल है, सर सैयद की वालदा का क्या नाम था? तो सर सैयद की वालदा का नाम था अजीज़। अगला सवाल नंबर आपका चार है। चार नंबर सवाल क्या रहा आपका, आसार सनादीद किसकी तख्लीक तसनीफ़ है? किसकी तसनीफ़ है? तो ए सर सैयद की हो जाएगी। पाँच दर्जा ज़ैल में सर सैयद की तसनीफ़ कौन सी है? तो पाँच का आपका बी हो जाएगा, असबाब बगावत हिंद हो जाएगा। अगला छः नंबर है, सर सैयद की पैदाइश कब हुई? तो सर सैयद की पैदाइश आप गेस करो क्या होगा, तो 1817 में होगा, ए में होगा। उसके बाद है अलीगढ़ कॉलेज की बुनियाद किसने डाली थी, यानी अलीगढ़ किसने बनाया था? तो सर सैयद ने अलीगढ़ कॉलेज की बुनियाद डाली थी। सवाल नंबर आठ है आप, सवाल नंबर आठ का अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गजट किसने निकाला था? तो अलीगढ़ गजट जो था वो सर सैयद ने ही निकाला था। किसने? सर सैयद ने निकाला था। सर सैयद के वालिद का क्या नाम था? सवाल सब इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। सर सैयद के वालिद का नाम मीर तकी था। इसमें देखो एक ही जैसा है, तो इसका ये ऑप्शन होगा मीर तकी था नाम। अगला सवाल है आपका, उर्दू अदब की तारीख में सर सैयद का सबसे बड़ा कारनामा क्या रहा है? तो उर्दू अदब में सबसे बड़ा कारनामा जो रहा है वो सर सैयद का ये रहा है, सादा नसर नवसी के लिए माहौल साजगार बनाना था। अगला है ग्यारह, सर सैयद अहमद खां की लिटरेरी सेक्रेटरी का नाम क्या था? क्या था? लिटरेरी पढ़ेंगे इसको। लिटरेरी सेक्रेटरी का नाम क्या था? तो उसका नाम था वहीउद्दीन सलीम। क्या नाम था? सी हो जाएगा वहीउद्दीन सलीम। अगला सवाल नंबर बारह, सर सैयद कौन सा इदारा कायम किया? तो सर सैयद ने M A O college, option C हो जाएगा बारह का, एम ए ओ कॉलेज। तेरह, सर सैयद किस मुग़ल बादशाह, सर सैयद को मुग़ल बादशाह से कौन सा खिताब मिला था? तो सर सैयद को मुग़ल बादशाह जवाउद्दौला आरिफ जंग का, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका। उसके बाद सवाल है चौदह, किस मुग़ल बादशाह ने सर सैयद को जवाउद्दौला के खिताब से नवाजा था? तो ये सवाल आपका बहादुर शाह ज़फ़र का ज़माना था, ये ए ऑप्शन हो जाएगा बहादुर शाह ज़फ़र। अगला सवाल है पंद्रह, किस उम्र में सर सैयद ने ईस्ट इंडिया कंपनी की मुलाजमत इख्तियार कर ली थी? तो बी हो जाएगा इक्कीस साल की उम्र में। अठारह सौ पचपन में सर सैयद किस ओहदे पर तरक्की पाकर बिजनौर गए थे? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ए, सदरा में, सदर बन के गए थे। उसके बाद है सर सैयद। अगला है आपका सर सैयद ने यूनिवर्सिटी का खाका कब पेश किया? सर सैयद ने यूनिवर्सिटी का खाका कब पेश किया? तो अठारह सौ सड़सठ में यूनिवर्सिटी बनाया था। अट्ठारह सवाल क्या रहा है, रिया के मजमून निगार कौन है? तो आप तो पढ़ ही रहे कि रिया के मजमून निगार सर सैयद अहमद खां है। कौन है? सर सैयद अहमद खां हो जाएंगे रिया के मजमून निगार। उसके बाद है सर सैयद की वफ़ात कब हुई? उन्नीस नंबर सवाल कह रहा है सर सैयद की वफ़ात, तो सर सैयद की वफ़ात अठारह सौ अंठानवे में हुई थी, ऑप्शन ए हो जाए। कब हो गया? अठारह सौ अंठानवे में। सवाल नंबर बीस, सर सैयद की तालीम और तरबियत किसकी निगरानी में हुई? तो सर सैयद की तालीम और तरबियत वालदा यानी माँ की निगरानी में हुई थी। इक्कीस नंबर सवाल, सर सैयद कहाँ मदफून है? यानी मदफून का मतलब दफन कहाँ किए गए हैं? तो सर सैयद को अलीगढ़ में ही दफन किया गया, तो उसका बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला बाईस कह रहा है आपका उर्दू नसर में सादा नसर नसर नवैसी को किसने रिवाज दिया था? तो इसको सर सैयद ने ही दिया था। बाईस का आपका ए हो जाएगा। उसके बाद अठारह सत्तावन के बाद हिंदुस्तान में सबसे बड़ी इल्मी शख्सियत कौन थी? तो सर सैयद ही थे सबसे बड़ी इल्मी शख्सियत अठारह सौ सत्तावन में। उसके बाद है अठारह सौ सत्तावन के हंगामे के वक्त सर सैयद कहाँ मामूर थे? यानी जब अठारह सौ सत्तावन में हंगामा हुआ तो उस वक्त में सर सैयद कहाँ थे? तो उस वक्त में सर सैयद जो थे वो बिजनौर में थे, बी हो जाएगा। ईस्ट इंडिया कंपनी के मुलाजमत से सर सैयद ने कब सुबुकदोश लिया? तो सर सैयद ने अठारह सौ छिहत्तर में सुबुकदोश लिया था, इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला सवाल आपका, इनमें से तारीख इनमें से तारीख के मौजू पर सर सैयद की कौन सी किताब है? तो इसमें सर सैयद की किताब जो है वो आपका तारीख़ ज़िला बिजनौर है, सी ऑप्शन क्या है? तारीख़ तारीख़ ज़िला बिजनौर। उसके बाद असबाब बगावत हिंद के मुसन्निफ़ कौन है? तो असबाब बगावत हिंद के मुसन्निफ़ कौन है? सर सैयद अहमद ख़ां है। कौन है? सर सैयद अहमद ख़ां, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला अट्ठाईस नंबर, सर सैयद की पैदाइश कहाँ हुई? तो सर सैयद पैदाइश दिल्ली में हुई थी। उसके बाद सवाल है सर सैयद के आबा व अजदाद किस बादशाह के ज़माने में हिंदुस्तान आए थे? तो शाहजहाँ बादशाह के ज़माने में हिंदुस्तान आए थे। कब आए थे? शाहजहाँ बादशाह का ज़माना था तो वो हिंदुस्तान। अगला सवाल है आपका, सर सैयद के आबा व अजदाद कहाँ से आए थे? कहाँ, किस मुल्क से दिल्ली आए थे? तो सर सैयद के आबा व अजदाद जो थे वो अरब मुल्क से आए थे, सी ऑप्शन हो जाएगा। कहाँ से आए थे? अरब से आए थे। उसके बाद सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाबी किताब में शामिल है? यानी सर सैयद का कौन सा मजमून जो है वो आपकी किताब में शामिल। तो अभी मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ रिया, कौन सा रिया, तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा।
अगला सवाल आपका हयात जावेद के मुसन्निफ़ कौन है? बत्तीस नंबर सवाल कह रहा है हयात जावेद के मुसन्निफ़ कौन है? तो आप देखिए हाली हयात जावेद के अल्ताफ़ हुसैन हाली जिनका पूरा नाम है। तैंतीस हयात जावेद किसकी सवाह यानी सवाह सोच किसने सोचा था? तो हयात हयात जावेद जो था वो सर सैयद की सोच थी। किसकी? तैंतीस तैंतीस का आपका बी हो जाएगा, सर सैयद तैंतीस का बी हो जाएगा। उसके बाद सवाल नंबर चौंतीस है, इनमें से कौन सर सैयद के रुफ़का नहीं है, यानी इनमें सर सैयद के दोस्त कौन नहीं है? तो इसका सी हो जाएगा, अकबर अलाहाबादा उनके रुफ़क़ों में नहीं शामिल थे। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट होगा, चैप्टर नंबर सात कंप्लीट हो चुका है। अब हम चैप्टर आठ करते हैं कंप्लीट आपका। अगला चैप्टर आपका है अदब की पहचान डॉक्टर अब्दुल मगनी। कौन है? अदब की पहचान डॉक्टर अब्दुल मगनी है। तो चैप्टर नंबर आठ शुरू करते हैं हम, ध्यान से आप मिलाना शुरू करें, पढ़ना शुरू कर दीजिए आप। पहला सवाल है आपका, डॉक्टर अब्दुल मगनी के वालिद का क्या नाम था? यानी डॉक्टर अब्दुल मगनी के वालिद जो थे उनका नाम क्या था? तो अब्दुल रऊफ़ नाम था, ए बी हो जाएगा। क्या नाम था? अब्दुल रऊफ़। अगला सवाल नंबर दो, डॉक्टर अब्दुल मगनी का कौन सा मजमून आपके निशाब में शामिल है? निशाब का मतलब होता है किताब। तो डॉक्टर अब्दुल मगनी का कौन किताब है? तो आप पढ़ रहे हो अभी अदब की पहचान चैप्टर नंबर तो, तो आपका ए हो जाएगा। अब्दुल मगनी की वफ़ात कब हुई? सवाल नंबर तीन कह रहा है कि डॉक्टर अब्दुल मगनी की वफ़ात कब हुई? तो ये 2006 में इनकी वफ़ात होती है। कब होती है? तीन का बी हो जाएगा, डॉक्टर अब्दुल मगनी की वफ़ात 2006 में। सवाल नंबर चार कह रहा है डॉक्टर अब्दुल मगनी की वफ़ात कहाँ हुई? डॉक्टर अब्दुल मगनी की वफ़ात कहाँ हुई? तो औरंगाबाद में। चार का आपका क्या हो जाएगा? चार का सी हो जाएगा, सॉरी पटना में होती इनकी क्या, चार का सी हो। तो आपका चार नंबर सवाल, डॉक्टर अब्दुल मगनी की वफ़ात कब हुई, मतलब कहाँ हुई उनकी वफ़ात डॉक्टर अब्दुल मगनी की? तो पटना में हुआ था, आपका सी हो जाएगा। पाँच नंबर, डॉक्टर अब्दुल मगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया था? तो पाँच का ई हो जाएगा, पटना कॉलेज से इन्होंने अपनी <clears throat> मुलाजमत का आगाज़ किया था। अगला सवाल नंबर छः कह रहा है पटना कॉलेज में डॉक्टर अब्दुल मगनी की बहाली किस हैसियत से हुई थी? तो option A lecturer. Doctor Abdul Mughni किस सब्जेक्ट के प्रोफेसर थे? तो सात का आपका सी हो जाएगा, अंग्रेजी के प्रोफेसर थे। किसके? अंग्रेजी के प्रोफेसर थे वो। आठ नंबर सवाल कह रहा है डॉक्टर डॉक्टर अब्दुल मगनी के वालिद क्या थे? तो उनके वालिद जो थे वो आलिम दीन थे, आठ का ए। नौ, और डॉक्टर अब्दुल मगनी की इब्तिदाई तालीम कहाँ हुई थी? तो नौ का आपका बी हो जाएगा, घर पर उनकी इब्तिदाई यानी शुरुआती तालीम उनके घर पर हुई थी। सवाल नंबर दस कह रहा है डॉक्टर उर्दू तनकीद में अब्दुल मगनी का ख़ास मैदान क्या रहा है? तो उन उर्दू में ख़ास मैदान तो इकबाल रहा है, क्या बी हो जाएगा ऑप्शन इकबाल। अब्दुल मगनी ने कितनी किताबें लिखी? डॉक्टर अब्दुल मगनी की किताबें पूरी किताबें कितनी थी? तो बीस किताबें उन्होंने लिखी, सी हो जाएगा ऑप्शन, बीस किताबें। उसके बाद अगला सवाल है डॉक्टर अब्दुल मगनी का तबादला पटना कॉलेज से किस कॉलेज में हुआ? यानी पटना के बाद दूसरे कॉलेज में कहाँ हुआ? तो बी एन कॉलेज में ए हो जाएगा। उसके बाद है डॉक्टर अब्दुल मगनी किस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे? तो डॉक्टर अब्दुल मगनी पटना यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, बी हो जाएगा इसका ऑप्शन।
अगला सवाल कह रहा है, डॉक्टर अब्दुल मगनी किस ज़बान के उस्ताद थे? तो डॉक्टर अब्दुल मगनी अंग्रेज़ी ज़बान के उस्ताद थे। किसके? चौदह का बी हो जाएगा अंग्रेज़ी। सवाल नंबर सोलह क्या पंद्रह कह रहा है कि अदब की पहचान किस तरह का मजमून है? तो अदब की पहचान जो वो तनकीदी मजमून है। पंद्रह का बी, अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? तो अदब की पहचान के मजमून निगार आपके हो गए अब्दुल मगनी। अभी मैं वही पढ़ा रहा हूँ, डॉक्टर अब्दुल मगनी। अगला सवाल आपका, इनमें अब्दुल मगनी की कौन सी किताब है? डॉक्टर अब्दुल मगनी की किताब कौन सी है इसमें? तो ये आपको पता होगा, ज़्यादा एतदाल जो है वो इनकी किताब का नाम है। अगला सवाल है, डॉक्टर अब्दुल मगनी की पैदाइश कब हुई? अठारह नंबर सवाल क्या है कि डॉक्टर अब्दुल मगनी की पैदाइश कब हुई? अठारह नंबर सवाल क्या कह रहा है कि डॉक्टर अब्दुल मगनी की पैदाइश कब हुई? तो ये डेट ऑफ बर्थ आपको याद रखना होगा और याद होना भी चाहिए मेरे हिसाब से। चलिए मैं आपको बताता हूँ, अट्ठारह का सी हो जाएगा ऑप्शन, उन्नीस सौ चौंतीस में इनकी पैदाइश हुई थी। उसके बाद कह रहा है उन्नीस नंबर सवाल कि डॉक्टर अब्दुल मगनी ने किस मदरसा में तालीम हासिल की? यानी डॉक्टर अब्दुल मगनी की जो तालीम हुई थी वो किस मदरसा में हासिल की? तो वो मदरसुल मदरसा शमसुल होता था। क्या था? मदरसा शमसुल होता हुदा में उनकी तालीम हासिल हुई थी पूरी। अगला सवाल है, डॉक्टर अब्दुल मगनी की पैदाइश बिहार के किस ज़िला में हुई थी? उनकी पैदाइश बिहार के किस ज़िला में डॉक्टर अब्दुल मगनी की पैदाइश? तो बीस का ए हो जाएगा, पटना ज़िला में उनकी पैदाइश हुई थी। इक्कीस नंबर सवाल कह रहा है, दर्जा ज़ैल में से अब्दुल मगनी की किताब कौन सी है, यानी कौन सी किताब डॉक्टर अब्दुल मगनी ने लिखी है? तो इसका बी हो जाएगा, तश्कील जदीद। इक्कीस का क्या हो जाएगा आपका बी, तश्कील जदीद जो होती है वो अब्दुल मगनी की किताब है, कौन सी किताब है? ठीक है, सवाल नंबर बाईस क्या है? अगला सवाल है आपका बाईस, इनमें से कौन अब्दुल मगनी की तख्लीक नहीं, यानी इनमें से कौन सी किताब, कौन सी तख्लीक है जो अब्दुल मगनी की नहीं है? तो वो आपका सी है, उर्दू तनकीद पर एक नज़र। ये जो है डॉक्टर अब्दुल मगनी साहब ने नहीं लिखा है, तो बाईस का आपका सी हो जाएगा। तेईस कह रहा है कि डॉक्टर अब्दुल मगनी ने मदरसा शमसुल हुदा में कहाँ तक तालीम हासिल की, यानी कहाँ तक उनकी तालीम मदरसा शमसुल हुदा में हुई? तो इसमें वो आलिम तक की सनद हासिल की थी, डिग्री हासिल की थी। तेईस का आपका ए हो जाएगा। तो यहाँ पर ये चैप्टर आपका चैप्टर आठ तक ख़त्म हो चुका है। तो आज फिर मैंने आपको आठ चार चैप्टर पढ़ा दिया। फिर आप, मुझे उम्मीद है कि आप पूरा वीडियो देख रहे होंगे और यहाँ पर मिला रहे होंगे अपने चैप्टर से और आपको याद भी हो रहा होगा। जिन लफ्ज़ों में आपको प्रॉब्लम था, दिक्कत है, वो सारा का सारा लफ्ज़ आपका साफ़ होता जा रहा है और हर ऑब्जेक्टिव को आप सही से समझ समझ के याद कर रहे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन दबा लेंगे और हर दिन इस तरीके का वीडियो आपको मिलता रहेगा। किसी चीज़ की प्रॉब्लम है उर्दू में और कुछ तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, मैं कमेंट में हर चीज़ को बताता रहूँगा। तो इसी तरीके से आप पढ़ते रहिए और आपके पढ़ने से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो दीजिए अपने Hassan sir को इजाज़त, मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।